दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Newsclick के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. माननीय सुप्रीम कोर्ट ने 7 नवंबर यानी सोमवार को एक बड़ा जजमेंट सुनाया जिसकी देश में काफी चर्चा है। कोर्ट ने EWS यानी आर्थिक रूप से कमजोर सवर्ण जातियों के लोगों को आरक्षण की व्यवस्था करने वाले 103वें संविधान संशोधन को संवैधानिक रूप से जायज ठहरा दिया। यह फैसला मुख्य न्यायाधीश यू यू ललित के कार्यकाल के आखिरी दिन उन्हीं की अध्यक्षता वाली 5 सदस्यीय संविधान पीठ ने दिया। मजे की बात है कि स्वयं मुख्य न्यायाधीश ललित इस जजमेंट के पूरी तरह पक्ष में नहीं थे। उनकी बेंच ने बहुमत से यह फैसला लिया। 3 जजों justice Dinesh Maheshwari, justice Bela M Trivedi और जस्टिस जेबी पारदीवाला ने EWS आरक्षण का प्रावधान करने वाले संविधान संशोधन को पूरी तरह सही ठहराया। तो दो जो जज थे, चीफ जस्टिस साहब और जस्टिस एस रविंद्र भट्ट, इन्होंने कुछ एक मुद्दों पर असहमति जताई, लेकिन अल्पमत राय वाले दोनों माननीय न्यायमूर्तियों को आर्थिक आधार पर आरक्षण देने के लिए सरकार द्वारा पारित कराए 103वें संविधान संशोधन की बुनियादी धारणा पर कोई आपत्ति नहीं थी। इसलिए दोस्तों, जो मीडिया में आया है कि ये स्प्लिट जजमेंट है, ये अर्ध सत्य है। स्प्लिट जजमेंट जरूर है, लेकिन कुछ तकनीकी या कुछ आ, मुद्दों को लेकर है, लेकिन आर्थिक आधार पर आरक्षण की जो धारणा है, जो अपने देश में एफर्मेटिव एक्शन का दर्शन है, वो जो प्रश्न है उस पर कोई स्प्लिट ओपिनियन नहीं है। उस पर पांचों जज एक ही राय रखते हैं। यही नहीं, 50% आरक्षण की सीमा वाले सुप्रीम कोर्ट के पूर्व फैसले पर उन दोनों ने, यानी चीफ जस्टिस साहब और जस्टिस भट्ट ने, तीनों जजों से किसी तरह की असहमति नहीं जताई है। इस तरह पांचों जज आर्थिक आधार पर आरक्षण देने के प्रावधान से सहमत थे। अल्पमत फैसले को पुरजोर ढंग से रखने वाले जस्टिस रविंद्र भट्ट ने तो साफ शब्दों में कहा है कि आर आरक्षण को आर्थिक आधार पर दिया जा सकता है, पर आर्थिक आधार पर आरक्षण के दायरे से SC, एसटी और ओबीसी को अलग रखना संविधान के मूल ढांचे, खास तौर पे समानता के सिद्धांत के विरुद्ध है और ये भेदभावपूर्ण यानी डिस्क्रिमिनेटरी भी है। इसलिए दोस्तों, वो इस संविधान संशोधन को गलत मानते हैं, ऐसा भट्ट साहब का, जस्टिस भट्ट का कहना रहा है। अपने अल्पमत फैसले में उन्होंने आंकड़े भी दिए हैं कि हमारे देश में गरीबी रेखा से नीचे रहने वालों का 80 फीसदी से भी ज़्यादा हिस्सा SC, एसटी, ओबीसी समाज से आता है। ऐसे में उन्हें आर्थिक आधार पर आरक्षण के अधिकार से वंचित कैसे किया जा सकता है? तो दोस्तों, आइए अब हम इस ऐतिहासिक फैसले की संवैधानिक मूल्यों के आधार पर कुछ और परख करें। तीन तथ्य ध्यान रखने लायक हैं। पहली बात कि ये संविधान संशोधन, जिसे 103वां कहा गया है, सन 2019 के संसदीय चुनाव से ऐन पहले नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने लाया था। उसे फौरन चुनौती दी गई। 40 याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट में दर्ज हुई, पर किसी संवैधानिक पीठ के बजाय सामान्य पीठ ने उसकी सुनवाई करते हुए उसके क्रियान्वयन पर कोई रोक नहीं लगाई। आगे की सुनवाई के लिए संविधान पीठ बनाने की बात तय हुई। अब तक हमारे संविधान में आर्थिक आधार पर आरक्षण का कोई प्रावधान नहीं रहा है। भारत में आरक्षण का प्रावधान सिर्फ सामाजिक शैक्षिक पिछड़ापन पर आधारित रहा है। आरक्षण हमारे यहां गरीबी उन्मूलन परियोजना नहीं है और न ही यह आम रोजगार भरो अभियान है। ये एक तरह का एफर्मेटिव एक्शन है। सदियों से वंचित और भेदभाव का शिकार रहे लोगों, समाजों को सामाजिक न्याय देने का। इस बात को ध्यान में रखा जाना चाहिए। इसका मतलब यह हुआ कि सामाजिक शैक्षिक आधार पर आरक्षण का प्रावधान भारतीय संविधान के मूल ढांचे का हिस्सा रहा है। तो क्या इसे आर्थिक आधार पर करने का मोदी सरकार का फैसला संविधान के मूल ढांचे के विरुद्ध नहीं था? और दोस्तों, सबसे बड़ी बात है कि मोदी सरकार ने जो फैसला किया कि इसको आर्थिक आधार पर किया जाएगा, अपर कास्ट के आ, कथित गरीब लोगों को देने का ये जो प्रावधान है आर्थिक आधार पर हम देंगे, उसके लिए कोई सर्वे नहीं किया गया, कोई शोध नहीं किया गया, कोई कमीशन नहीं बैठा। ये भारत का न केवल पहला आर्थिक आधार पर आरक्षण है, बल्कि ये भारत का पहला ऐसा आरक्षण प्रावधान है जिसके लिए कोई बेसिस नहीं था, कोई सर्वे नहीं था, कोई कमीशन नहीं बैठा था, कोई जनगणना नहीं की गई थी, कोई ऐसा डॉक्यूमेंट नहीं सरकार के पास था जो ये बताए कि अपर कास्ट में कितने लोग गरीब हैं जिनके लिए वाकई एफर्मेटिव एक्शन की ज़रूरत है।
तो ये जो पहलू है, मैं समझता हूं कि ताज़ा फैसले से संविधान के मूल ढांचे के कुछ जरूरी सिद्धांत निश्चित रूप से नजरअंदाज हुए हैं। संविधान के प्रियम्बुल के कुछ पहलुओं के अलावा अनुच्छेद 14, 15, 16, 17 को अगर देखें तो ये साफ जाहिर होता है कि ये सिद्धांत नजरअंदाज हुए हैं जो इन अनुच्छेदों में निहित हैं। फैसला सुनाने वाली पीठ के दो माननीय सदस्य, मुख्य न्यायाधीश और जस्टिस रविंद्र भट्ट का जो कथित अल्पमत फैसला है वो भी इसकी तस्दीक करता है, इसे पुष्ट करता है कि जो बेसिक स्ट्रक्चर है संविधान का उसके कतिपय पहलुओं को ये वायलेट करता है 103वां संविधान संशोधन। लेकिन अब मेजॉरिटी फैसले में सुप्रीम कोर्ट की उस पर मुहर लग गई है। मुख्य न्यायाधीश और अपनी तरफ से अल्पमत का फैसला लिखने वाले जस्टिस भट्ट ने माना है कि आर्थिक आधार पर आरक्षण के दायरे से SC, एसटी, ओबीसी को बाहर रखने का 103वें संविधान संशोधन का क्लाज सीधे-सीधे समानता और भ्रातृत्व के संवैधानिक मूल्यों के विरुद्ध जाता है। इसी संदर्भ में माननीय न्यायाधीशों ने बहुत विस्तार से सिन्हा कमीशन रिपोर्ट का आधिकारिक डेटा कोट करते हुए कहा है कि गरीबी रेखा से नीचे की आबादी में 80% से ज्यादा लोग SC, एसटी, ओबीसी हैं। भारत में दोस्तों 1931 के बाद आज तक जाति आधारित कोई जनगणना नहीं की गई। ऐसे में अपर कास्ट की संख्या और उनकी आबादी के विस्तृत आर्थिक आधार का भी सरकार के पास कोई आधिकारिक डेटा नहीं है। इससे इससे तो कोई इनकार नहीं करेगा, न तो कोई एकेडमिशियन, न जर्नलिस्ट और नहीं कोई कोई न्यायपालिका से जुड़ा कोई भी व्यक्ति। तो दोस्तों इन तथ्यों की रोशनी में अगर हम देखें तो फिर ये संविधान संशोधन और इसे जायज ठहराने वाला कोर्ट का ताजा फैसला हमारे संविधान के मूल ढांचे के विरुद्ध क्या आपको नजर नहीं आता है? सोचने की बात है। क्या यह समानता के सिद्धांत पर आघात नहीं पहुंचाता है, जो प्रियम्बुल के अलावा अनुच्छेद 14 बहुत पुरजोर ढंग से हर नागरिक को समानता का अधिकार मुहैया कराने की बात करता है? इस तरह यह संविधान संशोधन क्या विभेदकारी नहीं है? लेकिन यह तथ्य कम महत्वपूर्ण नहीं दोस्तों कि अल्पमत फैसला फैसला देने वाले मुख्य न्यायाधीश ललित साहब हों या जस्टिस रविंद्र भट्ट साहब हों, किसी ने भी किसी ने भी आरक्षण को आर्थिक आधार पर देने के नए प्रावधान को संविधान के एफर्मेटिव एक्शन संबंधी मूल दर्शन के प्रतिकूल नहीं कहा।
इन अर्थों में ही मैं कह रहा हूं कि यह उतना स्प्लिट वर्डिक्ट नहीं है जितना इसका शोर मचाया गया है। इन अर्थों में इसे सुप्रीम कोर्ट का हम सर्वसम्मत फैसला कह सकते हैं, आर्थिक आधार के पहलू को, जो इस 103वें संविधान संशोधन का जो बेसिक बेसिक इशू है और जो सबसे फंडामेंटल पहलू है, क्योंकि आरक्षण के आर्थिक आधार से किसी जज को असहमति नहीं रही है। तो आइए देखते हैं दोस्तों, इस फैसले को संविधान और एफर्मेटिव एक्शन के दर्शन की रोशनी में और कैसे देखा जाना चाहिए। हमारे संविधान में आरक्षण विषयक कुल मिलाकर चार अनुच्छेद हैं, पंद्रह चार, सोलह चार, अनुच्छेद छियालीस और तीन सौ चालीस। संविधान के अनुच्छेद चौदह में समानता का सिद्धांत प्रतिपादित है। यह सब मौलिक अधिकार यानी फंडामेंटल राइट्स के तहत आता है। संविधान के पार्ट थ्री से फंडामेंटल राइट्स यानी मौलिक अधिकार के अनुच्छेद शुरू होते हैं। पार्ट थ्री में अनुच्छेद 12 से 35 अनुच्छेद तक शामिल हैं। इसमें एक बात साफ हो जाती है कि अनुच्छेद पंद्रह चार या सोलह चार को मौलिक अधिकार के किसी भी प्रावधान से अलग नहीं किया जा सकता। आरक्षण को लेकर जब संविधान सभा में बहस हो रही थी तो पाया गया कि सभा को अनुच्छेद चौदह के साथ ऐसा भी एक प्रावधान करना होगा जिससे कि पुणे पैक्ट की रोशनी में सामाजिक शैक्षिक आधार पर समाज के उन समुदायों के लिए आरक्षण संभव बनाया जा सके तो लंबे वक्त से सामाजिक और शैक्षिक स्तर पर वंचित और उत्पीड़ित जो लोग रहे हैं। उसी बहस में अवसर की समानता बनाम व्यवहार की समानता के कंट्रास्ट को हल करने के लिए 15, 16 और 46 के प्रावधानों का सूत्रीकरण हुआ। पंद्रह चार और सोलह चार का चार का यही बेसिस है। और अगर आप देखें तो जो संविधान में कहा गया है वो दरअसल सूत्र है, लेकिन अगर संविधान सभा की बात देखें आप, संविधान में जो चीजें आई हैं दरअसल वो संविधान सभा की लंबी बहस, लंबे बहस मुबाहिसे का एक तरह से निचोड़ है। अब जैसे मैं उदाहरण देकर अगर आपको बताऊं तो जैसे सोलह चार क्या कहता है, अनुच्छेद सोलह चार कहता है कि इस अनुच्छेद की कोई बात राज्य को SC एसटी के पक्ष में जिनका प्रतिनिधित्व राज्य की राय में राज्य सेवाओं में पर्याप्त नहीं है को सेवा और सीनियरिटी की प्रोन्नति में आरक्षण के लिए उपबंध करने से निवारित या वंचित नहीं करेगी। माफ कीजिएगा ये अनुवाद खराब है, लेकिन फिर भी आप समझ जाएंगे सरकारी अनुवादों की हालत यही है अपने देश में। अनुच्छेद छियालीस भी इसी तरह का साफ प्रावधान करता है और सामाजिक न्याय का उल्लेख करते हुए वो कहता है कि promotion of educational and economic interest of SC, ST and other weaker sections. The state shall promote with special care the educational and economic interests of the weaker section of the people and particularly the SC, ST and shall protect them from social injustice and all forms of exploitation. तो मौलिक अधिकारों और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के बीच असंतुलन को हल करने के लिए समय-समय पर संशोधन हुए। संविधान के प्रथम संशोधन के तहत 15 में 15(4 संलग्न किया गया। इसी तरह 15 और 16 दोनों अनुच्छेदों के पार्ट 4 में प्रावधान किया गया कि शैक्षिक और सामाजिक रूप से पिछड़े या वंचित लोगों के लिए विशेष प्रावधान किए जा सकते हैं। अनुच्छेद 340 के तहत 29 जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को ओबीसी कमीशन बना था, काका कालेलकर कमीशन जिसका नाम है। बहरहाल उसकी बात हम छोड़ देते हैं क्योंकि वो उतना रिलेवेंट नहीं है आज की स्थिति में। लेकिन हमारा ये कहना है कि जो संविधान सभा की बहस है और संविधान के जो अनुच्छेद हैं, जो खासकर जो आरक्षण से जुड़े और एफर्मेटिव एक्शन से जुड़े, उनमें सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़ेपन को आधार बनाने का जो फैसला है वो एक विचार दर्शन से प्रेरित है, वो लंबी बहस प्रक्रिया से प्रेरित है। ऑल ऑफ सडन उसको आर्थिक आधार पर करना, मैं समझता हूं कि संविधान सभा की उस पूरी बहस, पूरे उस विचार, उसको एक तरह से खारिज करना है। और जो लोग ये कह रहे हैं कि संविधान सभा अगर नहीं है तो संसद में ये काम किया जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है। जितने संविधान संशोधन हुए हैं संसद में ही हुए हैं बात के। लेकिन सवाल इस बात का है कि कोई बहुत कंफ्लिक्टिंग ओपिनियन समाज में कहीं है और संसद में कोई बहुमत वाला दल अपनी बहुमत की ताकत से पूरे के पूरे विमर्श को ही बदल देना चाहता है, पूरे के पूरे फंडामेंटल जो कैरेक्टर है कॉन्स्टिट्यूशन का उसी को अगर बदल देना चाहता है, तो क्या इसके लिए जरूरी नहीं है कि समाज में सत्ता जाए, सरकार समाज में जाए, लोगों की ओपिनियन गैदर करे। लेकिन 2019 में जो ये सब कुछ हुआ उसके लिए सिर्फ एक ही कंसिडरेशन था सरकार का कि चुनाव से पहले इसको कर देना है। इसके लिए कोई विमर्श नहीं हुआ, कोई बहस नहीं हुई, कोई चर्चा नहीं हुई, कोई शोध और कोई इसके लिए आकलन नहीं हुआ। तो दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण बात है इस पहलू को लेकर जो आज हमारे देश की सुप्रीम कोर्ट ने जिसे जायज ठहराया है। तो दोस्तों इस तरह अपने देश में आरक्षण का जो मौजूदा परिदृश्य अगर देखें आप, तो SC के लिए यानी अनुसूचित जाति के लिए पंद्रह फीसदी, एसटी के लिए सात दशमलव पाँच फीसदी और ओबीसी के लिए सत्ताईस फीसदी आरक्षण है, यानी कुल मिलाकर उनचास दशमलव पाँच फीसदी। उच्च वर्णों के लिए दस फीसदी लागू होने के बाद ये उनसठ दशमलव पाँच फीसदी हो जाता है, यानी साठ फीसदी के आसपास। इससे माननीय कोर्ट की संविधान पीठ की उस इंदिरा साहनी फैसले की पचास फीसदी बंदिश भी अब धराशायी हो चुकी है।
अभी तक जो समाज के अन्य तबके जो पिछड़े अपने को मानते हैं, जब कभी कोर्ट में जाते थे या सरकार से मांग करते थे तो सरकार कहती थी कि साहब पचास फीसदी से ऊपर आरक्षण आप नहीं कर सकते। लेकिन अब मौजूदा फैसले से और संविधान संशोधन को जायज ठहराने वाले जजमेंट से अब ये स्वतः माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ही बंदिश को तोड़ दिया है। तो ये जो फैसला है, जो मजे की जो जो उन्नीस सौ बानवे का फैसला इंदिरा साहनी के नाम से जो ख्यात है, अब वो उस फैसले का कितना रिलेवेंस है ये बात समझना बहुत दिलचस्प होगा और इसको बड़े-बड़े न्यायविद जो है भविष्य में समझने की जरूर कोशिश करेंगे। और देखिए अजीब बात कि 2022 में यानी आज इस वर्ष 7 नवंबर को जो फैसला कोर्ट में आया वो 5 जजों की बेंच का है और अब तो ये कोर्ट ही जाने कि 8 जजों की बेंच की बात सही मानी जाए या 5 जजों की पीठ का बहुमत से लिया गया फैसला। इंदिरा साहनी फैसला 8 जजों की बेंच का था जो उन्नीस सौ बानवे में हुआ। तो अब उसने कुछ कहा था, आज जो 5 जजों की पीठ है जिसमें स्प्लिट जो वर्डिक्ट कही जा रही है उसमें जो आया है वो कुछ और है। तो ये एक जरूर विरोधाभास या अंतर्विरोध मैं समझता हूं कि जुडिशरी के अपनी वर्डिक्ट से कायम रहेगा। और अगर आप देखें दोस्तों कि लंबे समय तक आ, वेट करना पड़ा था मंडल आयोग की रिपोर्ट के मुताबिक पिछड़ों के आरक्षण को आ, कई महीने कई महीने लगभग, और उन्नीस सौ बानवे में ये तब लागू हुआ जब क्रीमी लेयर का प्रावधान इंदिरा साहनी के जजमेंट में आ गया और वहीं से अच्छाई भी शुरू हुई, एक तरह से पहल भी शुरू हुई कि ओबीसी को पहली बार आरक्षण मिला, लेकिन साथ में क्रीमी क्रीमी लेयर का प्रावधान होने से आरक्षण में एक आर्थिक श्रेणी खोजने का दरवाजा भी खुल गया। अगर पुणे पैक्ट और उसके बाद संविधान सभा के आरक्षण संबंधी विमर्शों को देखें तो क्रीमी लेयर का प्रावधान संविधान सम्मत नहीं रहा है, ऐसा मानने वाले बहुत सारे देश के न्यायविद और बड़े-बड़े रिटायर्ड जज भी हैं। तो दोस्तों चलते चलते एक पहलू पर और बात करके मैं अपनी बात खत्म करता हूं, और वो ये है कि SC, एसटी और ओबीसी इन तीनों कैटेगरीज में जो आरक्षण उपलब्ध है, अगर इन तीनों समाजों की भारतीय जन भारतीय जो आबादी है, भारत की जो जनसंख्या है, उसमें इनके परसेंटेज को देखें, इनकी आबादी के परसेंटेज को, तो जिस प्रपोर्शन में इनको reservation मिलना चाहिए था सरकारी सेवाओं में, अभी भी उसमें कमी है, अभी भी उसमें कमी है। जो एससीज हैं उनको अभी भी चार दशमलव छः नौ परसेंट की कमी है डेढ़ फीसदी की कमी एसटी के reservation में अभी तक है आबादी के अनुपात से, और ओबीसी की तो स्थिति यह है कि अगर टोटलिटी में लिया जाए, यानी सभी सेवाओं में, तो तकरीबन तिरपन चौवन फीसदी की कमी है, चौवन फीसदी की कमी है। अगर इस एस्टीमेट को देखा जाए तो जो जस्टिस ललित और जस्टिस भट्ट ने सवाल उठाया है उसको गंभीरतापूर्वक लिया जाना चाहिए कि आप सिर्फ इस आधार पर कि ये अपर कास्ट reservation है, आप SC एसटी ओबीसी के कमजोर वर्ग के लोगों को, गरीब लोगों को आप आर्थिक आधार वाले प्रावधान से वंचित कैसे कर सकते हैं? संविधान ऐसा नहीं कहता, संविधान का की कोई का कोई अनुच्छेद ऐसा नहीं कहता। तो एक नया जो प्रावधान को वैधता मिली है, संवैधानिक वैधता जो मिली है, वो मैं समझता हूं कि विवादों में बनी रहेगी, इस पर चर्चा होती रहेगी और हो सकता है कि निकट भविष्य में याचिकाएं भी जाएं, हो सकता है लोग इस पर पुनरीक्षण की बात करें, पुनर्विचार की बात करें, तो देखना होगा कि आगे क्या होता है। लेकिन कुल मिलाकर 103वां जो संविधान संशोधन है, भारत के न्यायिक इतिहास में, भारत के विधायी इतिहास में, दोनों विधायी और न्यायिक दोनों इतिहासों में एक महत्वपूर्ण संविधान संशोधन के रूप में दोस्तों दर्ज हो चुका है। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।